नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर bihar की सियासत से निकलकर सामने आ रही है, जहां आरएलजेडी के प्रमुख और मुख्यमंत्री nitish kumar के कभी बेहद करीबी और भरोसेमंद नेता रहे upendra kushwaha ने jdu में बड़ी टूट होने का दावा कर दिया है। जी हां, आपको बताते चले कि upendra kushwaha ने यह साफ कहा है कि जल्दी jdu में बड़ी टूट होगी। jdu वो नाव है जिस पर कोई सवारी नहीं करेगा। jdu के कई नेता upendra kushwaha के संपर्क में हैं। इस बात का दावा upendra kushwaha ने एक निजी चैनल के माध्यम से अभी अभी किया है और सूत्रों के हवाले से जो खबर सामने निकल कर आ रही थी वो ये थी कि अमित शाह से मुलाकात होने के बाद bihar की सियासत में एक बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है, जहां सबसे पहले दो दिनों पूर्व अमित शाह के दिल्ली स्थित आवास पर upendra kushwaha ने bjp के bihar के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल और माधव आनंद के साथ मिलकर अमित शाह से मुलाकात की थी। ये मुलाकात लगभग 45 मिनट तक चली थी, जिसके बाद सीधे patna एयरपोर्ट पहुंचते ही upendra kushwaha ने मीडिया कर्मियों के सामने बड़ी बात कहते हुए ये कहा था कि इस मुलाकात के कई बड़े मायने हैं, लेकिन इसके क्या मायने हैं वो समय आने पर इसके पत्ते खोलेंगे। अभी जिसे जो समझना है, जो जानना है वो खुद से जान ले। upendra kushwaha ने इस बात का दावा जरूर किया है कि मुलाकात हुई है तो इसके बड़े संकेत आने वाले भविष्य में निकलेंगे, लेकिन राजनीति और रणनीति का रुख किस तरफ होगा bihar की सियासत में, इसके पत्ते अभी बंद होंगे। upendra kushwaha के patna एयरपोर्ट के बयान के बाद आज एक बार फिर upendra kushwaha jdu को लेकर मुखर होते हुए नजर आए हैं, जहां उन्होंने मुख्यमंत्री nitish kumar की पार्टी को पूरी तरीके से डूबती हुई नाव बताया है और कहा है कि वो समय जल्द आएगा जब मुख्यमंत्री nitish kumar के पास एक भी व्यक्ति नहीं बचेगा उनके लिए, उनके, उनके लिए स्टैंड करने के लिए। upendra kushwaha ने इस बात को भी साफ कह दिया है कि कई नेता jdu के जो संपर्क में है और जल्द ही अपना पाला बदल सकते हैं। हालांकि इस बात पर हम पुष्टि नहीं कर रहे, ये बातें upendra kushwaha ने कही है। बताते चले कि साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में महज एक साल का वक्त बाकी रह गया है और इसके पहले रणनीति, राजनीति और कूटनीति ये तीनों bihar की सियासत में तेज होती जा रही है। जहां एक तरफ bihar में bjp बड़े गेम को खेलने की तैयारी में है, चिराग पासवान के बाद जीतन राम मांझी पर निशाना अमित शाह ने साधा है और तीसरे नंबर पर upendra kushwaha की बारी आई है, जहां 14% वोट जो कुर्मी कुशवाहा का वोट है वो upendra kushwaha के पास माना जाता है। लव कुश का समीकरण upendra kushwaha के जरिए bihar की सियासत में साधा जाता है और इसके बारे में ये कहा जाता है कि ये सबसे बड़ा वोट बैंक है मुख्यमंत्री nitish kumar के पास और अगर ये डगमगाया तो jdu की नैया भी डगमगा जाएगी। और कुछ ऐसा ही होता हुआ bihar में नजर आ रहा है, जहां bjp ने लव कुश समीकरण पर निशाना साधा है। Upendra Kushwaha से हुई मुलाकात के ये बड़े संकेत मिलने लगे हैं और अब Upendra Kushwaha का ये कहना कि jdu जल्द ही समाप्त हो जाएगी, कई नेता अब jdu को छोड़ देंगे, ये एक बड़ा हिंट है मुख्यमंत्री nitish kumar के लिए, उनकी पार्टी jdu के लिए। आने वाले दिनों में क्या कुछ होता है, क्या बड़े खुलासे Upendra Kushwaha की तरफ से किए जाते हैं, वो कौन से पत्ते हैं जो एक एक कर bjp आरएलजेडी के माध्यम से खोलेगी, वो तो देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इस बड़ी अपडेट में इतना ही। नमस्कार।